कैसे हो ट्रेडर्स, स्वागत है आपका Trading Masters चैनल पे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की ट्रेडिंग। तो सबसे पहले हम मार्केट को एनालाइज करेंगे, उसके बाद ही ट्रेड मारेंगे, ठीक है। तो चलिए देखते हैं हम कौन से पैर पे ट्रेड मार सकते हैं। ब्लाइंडली हम कहीं पे भी ट्रेड नहीं मारेंगे, हम सबसे पहले मार्केट को एनालाइज करेंगे, उसके बाद ही ट्रेड मारेंगे, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। और अगर आपको मेरा one on one coaching class join करना है तो प्राइस और डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में, ठीक है। ये कैंडल को क्लोज हो जाने दीजिए, उसके बाद ही हम ट्रेड मारेंगे, ठीक है। यहाँ पे सेलर्स तो है, ठीक है, यहाँ पे राउंड नंबर लेवल भी है। तो चलिए देखते हैं ये कैंडल कैसे क्लोज होती है, उसके बाद हम ट्रेड मारेंगे। और आपको मैं समझाऊंगा भी कि ट्रेड मैंने क्यों मारी है, लेकिन वीडियो लास्ट तक देखिएगा क्योंकि लास्ट में मैं डीप में समझाऊंगा, ठीक है। यहाँ पे मैं सेलर्स के साथ गया हूँ, यहाँ पे मैं ट्रेंड के अगेंस्ट गया हूँ। क्यों मैं सेलर्स के साथ गया, रीज़न बहुत ही सिंपल। यहाँ पे आप देख सकते हो एक राउंड नंबर लेवल है जो कि बहुत ही अच्छा लेवल है। और प्रीवियसली अगर आप पीछे भी देखोगे ना तो यहाँ पे आप देख सकते हो एक अच्छा सा रेजिस्टेंस लेवल है। ये क्या बताता है कि यहाँ पे से चांसेस है कि मार्केट ज़रूर एक कैंडल के लिए भी रिवर्स हो सकता है। इसके लिए मैं यहाँ पे सेलर्स के साथ चला गया हूँ। मुझे लगता है ये जो ग्रीन कैंडल है इसने ये राउंड नंबर लेवल और जो पीछे रेजिस्टेंस लेवल है उसका ब्रेकआउट दिया है। इसके लिए मुझे लगता है कि यहाँ पे नेक्स्ट कैंडल पे सेलर्स ही आएंगे। इसके लिए मैं नेक्स्ट कैंडल पे सेलर्स के साथ ही चला गया हूँ। तो चलिए देखते हैं यहाँ पे क्या होता है, ठीक है। और इसके बाद एक और मैं ट्रेड मारूंगा, लास्ट तक वीडियो देखिएगा। यहाँ पे मैं हायर ऑप्शन की ट्रेड मारूंगा। आप देख सकते हो ये वाली ट्रेड हमने विन कर ली। अब मैं नेक्स्ट कैंडल पे हायर ऑप्शन क्यों चला गया, अगेन रीज़न बहुत ही सिंपल, ट्रेंड कौन सा है, अप ट्रेंड है, ठीक है। हम मैं ट्रेंड के अगेंस्ट जाना नहीं चाहता। मुझे पता है ये रेड कैंडल के बाद आप बोलोगे कि सेलर्स आ सकते, आ तो सकते हैं, लेकिन मैं क्यों गया बायर्स के साथ, क्योंकि यहाँ पे से छोटा सा रिजेक्शन दिखा और यहाँ पे जो राउंड नंबर लेवल है ना, मुझे लगता है कि ये अच्छा लेवल है, ये बार बार काम करेगा, ठीक है। तो मुझे लगता है ये यहाँ पे भी काम करेगा और यहाँ पे से ग्रीन रेड ग्रीन रेड वो वाला पैटर्न थोड़े टाइम के लिए चालू हो सकता है। इसके लिए मैं बायर्स के साथ गया और ये जो रेड कैंडल है ना उसमें मैंने थोड़ी सी रिजेक्शंस देखी है बायर्स की, इसके लिए मैं नेक्स्ट कैंडल पे तुरंत बायर्स के साथ ही चला गया। कभी भी ट्रेड लो तो एनालाइज करके ही ट्रेड मारो। वीडियो लास्ट तक देखिएगा, लास्ट में मैं डीप में समझाऊंगा आपको।
ठीक है, तो यहाँ पे देख सकते हो लास्ट में हमने ट्रेड वापस ये विन कर ली। अब मैं आपको डीप में समझाता हूँ मैंने ये ट्रेड क्यों ली थी। चलिए तो देखिए, सबसे पहली ट्रेड मैंने क्यों मारी, क्योंकि यहाँ पे जो ये राउंड नंबर लेवल था ये बहुत ही अच्छा लेवल था, तो मुझे लग रहा था ये ग्रीन कैंडल ने ब्रेकआउट दिया तो वापस सेलर्स ही आएंगे, और पीछे भी एक लेवल था इसके लिए। लेकिन उसके बाद मैं बायर्स के साथ क्यों चला गया, क्योंकि ये रेड कैंडल ने भी तो राउंड नंबर लेवल का ब्रेकआउट दिया, ठीक है, और ये रेड कैंडल पे आप देख सकते हो रिजेक्शन दिखा मुझे। ये क्या बताता है कि ट्रेंड कौन सा है, ट्रेंड अप ट्रेंड है, तो चांसेस ज़्यादा है कि ट्रेंड के फेवर में ही मार्केट जाएगा। इसके लिए मैं नेक्स्ट कैंडल पे तुरंत ही बायर्स के साथ चला गया। तो टोटल यहाँ पे हमने दो ट्रेड लिया और दो ट्रेड में करीब 16000 रुपये का प्रॉफिट बनाया। तो यहाँ पे मैं क्लोज कर रहा हूँ। अगर आपको मेरा one on one coaching class join करना है तो मेरा टेलीग्राम लिंक और ईमेल डिस्क्रिप्शन में मुझे कांटेक्ट करने के लिए आपकी मैं वन ऑन वन क्लास लूँगा, जिसमें मैं सिर्फ आपको ही सिखाऊंगा, कोई और नहीं होगा। मेरे कोचिंग क्लास की प्राइस है $150। आप गूगल पे जाके लिख सकते हो $150 इंटू I N R, आपको पता चल जाएगा। और मेरा स्टूडेंट का रिजल्ट्स देखना है तो टेलीग्राम चैनल लिंक डिस्क्रिप्शन में, Trading Masters का ऑफिशियल चैनल ज्वाइन करना है तो उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में। Thank you, God bless you all and have a successful trading.